Today we are going to start a new chapter, lesson 12, thecherrytree. किसी की बुक में ये चैप्टर जो होगा लेसन 11 से दिया होगा, कोई इशू नहीं है उसमें। स्टोरी का नेम है thecherrytree. First question लिखा हुआ है यहाँ पर, do you know how plant grow? क्या आप जानते हैं कि पेड़ जो है वो कैसे ग्रो करते हैं, कैसे बढ़ते हैं? What should we do with the seed we find in a fruit? और हमें उन बीज के साथ में क्या करना चाहिए जिन्हें जो हमें फल खाने के बाद फल के अंदर की ओर मिलते हैं। तो मोस्टली हम क्या करते हैं, उस बीज को मिट्टी में लगा देते हैं और वो वहाँ से उसमें से पौधा एक छोटा सा एक प्लांट जो है जर्मिनेट होता है और एक प्लांट बन जाता है। उस बीज का, उस सीड का जर्मिनेशन होने के बाद में एक प्लांट डेवलप हो जाता है। One day when Rakesh was six, जब राकेश छः साल का था तब एक दिन he walked from home from the Mussoorie bazaar eating cherries. तब वो चेरियाँ खाते हुए बाजार से लौट रहा था। They were a little sweet, little sour, small bright red cherries. वो थोड़ी खट्टी थोड़ी मीठी लाल रंग की चमकदार चेरीज थीं। Which had come all the way from the Kashmir valley, जो कि कश्मीर वैली से लाई जाती थी। Rakesh lived with his grandfather on on the outskirt of Mussoorie. Rakesh जो था वो मसूरी की सरहद पर उसके दादा के साथ में रहता था। Just where the forest began, जहाँ से जंगल शुरू होता था। His father and mother lived in a small village fifty miles away. उसके मम्मी और पापा जो थे उससे पचास मील की दूरी पर रहते थे। But there was no school in the village, लेकिन गांव में कोई भी स्कूल नहीं था। The Rakesh parents were keen that he should go to school. Rakesh के मम्मी पापा चाहते थे कि राकेश स्कूल जाए या उसे स्कूल जाना चाहिए। So they sent him to stay with the grandfather, इसलिए वो उसके दादाजी के साथ में रहता था। A retired ranger in Mussoorie, जो कि रिटायर्ड रेंजर थे मसूरी के। Rakesh was on his way home from the school where he bought the cherries. और राकेश जो था वो घर के स्कूल से जब निकला था तो वो घर वाले रास्ते पर ही था जहाँ से उसने चेरियाँ खरीदी थी। He paid fifty पैसा, उसने पचास पैसा दिया फॉर the bunch, एक गुच्छा खरीदने के लिए उसने पचास पैसे दिए। It took him about half an hour to walk home, उसको वहाँ से पहुँचने में आधे से एक घंटा लग गया। And by the time he reach the cottage, और जिस समय वह उसकी कॉटेज पहुँचा, उसकी जो झोपड़ी, उसका जो घर था वहाँ पहुँचा, there were only three cherries left. जब तक वो घर पहुँचा तब तक उसके पास सिर्फ तीन ही चेरियाँ बची हुई थी। Have a cherry grandpa, उसने अपने दादाजी से पूछा कि दादाजी आप भी एक चेरी लीजिए। He said as soon as he saw his grandfather in the gardener garden. उसने देखा कि उसके दादाजी जो थे, उसने कहा, जैसे ही उसने देखा कि उसके दादाजी जो है वो कहाँ पर है, गार्डन में है।
Grandfather took one cherry and Rakesh promptly ate the other two. Promptly means होता है तेज़ी से। ग्रैंडफादर को जैसे ही उसने एक चेरी दिया, राकेश ने तेज़ी से दोनों ही जो चेरी उसके पास बची हुई थी उनको खा लिया। He kept the last seed in his mouth for some time. आखिरी जो बीज था, आखिरी जो चेरी खाया था उसमें जो बीज था अंदर, उसको राकेश अपने माउथ में रखे हुए था। Rolling it round and round, उसे बार बार, जैसे हम लोग कोई फल खा लेते हैं, जैसे हम चॉकलेट को बार बार रख करके मुंह में और घुमाते रहते हैं, ऐसे ही वो उसके बीज को रोल कर रहा था। On his tongue until the tang had gone. Tang means होता है स्वाद, जब तक कि उस गुठली में, उस सीड में लगातार स्वाद आ रहा था। Then he placed the seed on the palm of his hand and studied it. और उसके बाद उसने उस बीजे को, उस बीज को मुंह से निकाला और निकालने के बाद उसे हाथों में रखकर घुमाने लगा, खेलने लगा। आर चेरी सीड्स लकी? क्या चेरी के बीज जो होते हैं वो लकी होते हैं? आस्क्ड राकेश, राकेश ने पूछा। Of course, then I will keep it. अगर ये बहुत लकी होते हैं तो मैं इन्हें अपने पास ही रखूँगा। Nothing is lucky if you put it away. कुछ भी लकी नहीं होता जब आप इसको अपने से दूर कर दो। इफ़ you want luck, यदि आप चाहते हो कि भाग्य हो, you must put it to some use, तो आपको उस चीज़ का कि, किसी न किसी तरीके से इस्तेमाल कर लेना चाहिए। What can I do with a seed, मैं इस बीज के साथ क्या कर सकता हूँ? प्लांट it, इसे लगा दो, प्लांट कर दो। So Rakesh found a small spade. Spade means होता है कुदाल, आपके सभी के घर में होगा कुदाल। And begin to dig up a flower bed. और फ्लावर बेड मीन्स होता है फुलवारी, जहाँ पर फूल बहुत सारे लगे होते हैं, वहाँ पर उसने एक गड्ढा खोदना स्टार्ट किया और गड्ढा खोदने के बाद में उसने उस बीज को लगा दिया। Hey not there said grandfather. उसके ग्रैंडफादर ने कहा वहाँ फूलों के बीच में मत लगाओ उसे। I have sown mustard in that bed. मैंने उस फुलवारी में वहाँ पर सरसों को बोया है। Plant it in the shady corner, जहाँ छाया हो वहाँ पर इसे लगा दो। Where it won't be disturb, जहाँ इसको कोई भी परेशान नहीं करेगा। Rakesh went to a corner of the garden where the earth was soft and yielding, जहाँ की मिट्टी नर्म थी वहाँ पर राकेश गया। He did not have to dig, वहाँ उसे उसको जगह को खोदने की भी जरूरत नहीं पड़ी। He pressed the seed into the soil, उसने बीज को रखा और उसे अंगूठे से, उंगली की मदद से दबा दिया। With his thumb and it went right in, और वह सीधा का सीधा मिट्टी के अंदर चला गया। One morning in the gardener garden he bent to pick What he thought was a small twig and found to his surprise that it was well rooted. अब एक दिन क्या हुआ, वो बगीचे में गया सुबह के समय, वो झुका और उसने नोटिस किया इस चीज़ को, उसने सो, देखा, सोचा कि छोटा सा जो ट्विंग है वो उसको कहाँ से आया है। तो सरप्राइज हुआ कि उसने जो बीज लगाया था वो वेल रूटेड हो चुका था और उसमें से वापस जर्मिनेशन के बाद में छोटी पत्तियाँ आ गई थी, छोटी टहनियाँ आ गई थी। He stared at it for a moment, उसे कुछ देर तक वह घूरता रहा। Then ran to fetch grandfather, तब वो दौड़ता हुआ गया और अपने दादाजी को लेकर के आया। Calling grandpa grandpa come and look, दादाजी दादाजी आइए और देखिए। Thecherrytree has come up, cherry का जो ट्री है वो उग गया है या चेरी का ट्री अब उगाया है।